नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो है बेडशीट में मिले दो महिलाओं के शव, तस्वीरें जो है आप देख सकते हैं। तो कहाँ की न्यूज़ है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो पर अंत तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है डिस्ट्रिक्ट सोलन से न्यूज़ है कि कोटी रेलवे टनल के समीप बेडशीट में लिपटे मिले दो महिलाओं के शव। तो पुलिस को बुधवार शाम बेडशीट में संदिग्ध अवस्था में कोई वस्तु होने की सूचना मिली। सूचना के बाद परवाणु पुलिस मौके पर पहुंची। इस दौरान पुलिस ने देखा कि टनल के समीप कुछ पड़ा है और पुलिस ने जांच की तो बेडशीट में दो महिलाओं के शव जो है मिले। तो कालका शिमला नेशनल हाईवे पर कोटी रेलवे टनल नंबर 10 के समीप बेडशीट में लिपटे दो महिलाओं के शव बरामद हुए हैं। पुलिस ने दोनों शवों को निकालकर पोस्टमार्टम के लिए आईजीएमसी शिमला भेज दिया है। एफएसएल जुन्गा की टीम ने जो है मौके का दौरा किया है। मामले में कोई बड़ा खुलासा हो सकता है। बहरहाल पुलिस ने हत्या का मामला दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार पुलिस को बुधवार शाम जो है बेडशीट में संदिग्ध अवस्था में कोई वस्तु होने की सूचना मिली। सूचना के बाद परवाणु पुलिस मौके पर पहुंची। इस दौरान पुलिस ने देखा कि टनल के समीप कुछ पड़ा है और पुलिस ने जांच की तो बेडशीट में दो महिलाओं के शव मिले। पुलिस ने दोनों महिलाओं के शवों को बाहर निकाला और पोस्टमार्टम के लिए शिमला भेज दिया। एसपी सोलन वीरेंद्र शर्मा भी घटनास्थल पर पहुंच गए और टीम को उचित निर्देश दिए। जुन्गा से जो है फोरेंसिक टीम को भी मौके पर बुलाया गया और उन्होंने भी वहां पहुंचकर साक्ष्य जुटाए हैं। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आने के बाद ही उनकी मौत के कारणों का खुलासा हो पाएगा। आशंका जताई जा रही है कि महिलाओं की हत्या बाहरी राज्य में हुई और हत्यारों ने शवों को यहां फेंक दिया। बहरहाल पुलिस ने हर पहलू से अपनी जांच शुरू कर दी है। फिलहाल शवों की शिनाख्त जो है नहीं हो पाई है। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक सोलन अशोक वर्मा ने बताया कि सूचना मिलने के बाद पुलिस की टीम मौके पर पहुंची। वहीं जुन्गा से भी टीम ने मौके का जो है दौरा किया है। पुलिस ने हत्या का मामला दर्ज कर जो है कार्रवाई शुरू कर दी है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं ये हादसा जो है हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट सोलन में जो है हुआ है। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया, वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।